हेलो एवरीवन, आपका अपने चैनल G CHEMISTRY बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूँ एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में। जो आपका एग्ज़ाम दिसंबर 2023 में नेट का हुआ है उसमें कितनी कट ऑफ रह सकती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैं एक वीडियो कट ऑफ से रिलेटेड बना चुका हूँ जिसमें मैंने ये डिस्कस किया था कि इस बार जो कट ऑफ रहने वाली है वो पहले से कम रहने वाली है। वहाँ पे मैंने कुछ फैक्टर्स को डिस्कस किया था, तो उस वीडियो को भी आप जाकर देख सकते हैं कि इस बार ये कट ऑफ पहले से थोड़ा कम क्यों रहेगी। ठीक है, चलिए थोड़ा सा हम यहाँ पे आइडिया लेते हैं। आपका पता ही है सभी को, टोटल मार्क्स दो सौ, दो सौ नंबर का आपका ये एग्ज़ाम होता है, तीन घंटे का एग्ज़ाम ये कराया जाता है। अगर हम एग्ज़ाम का रिव्यू करें तो जो इनऑर्गेनिक थी वो इजी लेवल की थी, ऑर्गेनिक मॉडरेट और फिजिकल हार्ड लेवल की आपसे पूछी गई थी। ठीक है, अगर हम लास्ट ईयर की एग्ज़ाम की बात करें तो देखिए जो लास्ट एग्ज़ाम हुआ था वो एक साल में एक बार कराया गया था और उसमें नंबर ऑफ़ कैंडिडेट ज़्यादा थे। ये मर्ज साइकिल में एग्ज़ाम हुआ था, क्योंकि कैंडिडेट ज़्यादा थे तो जो कट ऑफ थी वो थोड़ा ऊपर चली गई थी। यहाँ पे कट ऑफ देख सकते हैं 107 पे कट ऑफ चली गई थी और जो नेट की कट ऑफ थी वो 97 पर रही थी। ई डब्ल्यू एस की बात करें 96 पे जे आर एफ हुआ था, 87 पे यहाँ पे एल एस आपका हुआ था। ओ बी सी के लिए आप देख सकते हैं ये सारी कट ऑफ रही थी लास्ट एग्ज़ाम के लिए। ठीक है, और ये मर्ज साइकिल में एग्ज़ाम कराया गया था इसलिए नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स ज़्यादा थे। चलिए आगे चलते हैं, लास्ट टाइम की फाइनल कट ऑफ देख लेते हैं। जो दिसंबर जून 2022 में जो एग्ज़ाम हुआ था वहाँ पे जो कट ऑफ रही थी वो लगभग 102 नंबर यहाँ पे रही थी जनरल के लिए, और, और कैटेगरीज़ के लिए आप ये कट ऑफ देख सकते हैं। तो इस तरह से अगर आप एक और एग्ज़ाम देखें जो दिसंबर 2019 और जून 2020 का कंबाइन एग्ज़ाम कराया गया था उसमें भी नंबर ऑफ़ कैंडिडेट थोड़ा ज़्यादा थे और यहाँ पे जो कट ऑफ रही थी वो 101 के लगभग रही थी। ठीक है, चलिए अब बात कर लेते हैं कि टोटल जे आर एफ कितने दिए जाते हैं। तो जो टोटल जे आर एफ होते हैं CSIR और यू जी सी मिलकर देते हैं। CSIR लगभग 1700 जे आर एफ प्रोवाइड कराता है और यू जी सी लगभग प-, 1500 जे आर एफ देता है। ठीक है, तो टोटल जो जे आर एफ दिए जाते हैं वो लगभग 3200 जे आर एफ दिए जाते हैं। ठीक है, लेकिन जून 2019 में सबसे ज़्यादा जे आर एफ दिए गए थे। जब नंबर ऑफ़ सीट अगर बढ़ जाती है जे आर एफ की तो ज़्यादा जे आर एफ प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। ठीक है, तो आप देख सकते हैं जून 2019 में CSIR ने 3988 जे आर एफ दिए थे और 1500 जे आर एफ दिए थे यू जी सी वालों ने। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा जे आर एफ उस टाइम पे दिए गए थे।
अगर हम बात करें एक्सपेक्टेड कट ऑफ इस बार कितनी रह सकती है तो देखिए जनरल के लिए जो कट ऑफ रह सकती है वो 103 से 106 तक रह सकती है। ई डब्ल्यू एस के लिए 92 से 95 तक रह सकती है, ओ बी सी के लिए 90 से 92 और एस सी के लिए 70 से 73, एस टी के लिए 58 से 60 और पी एच के लिए 50 मार्क्स cut off J R F की इस बार जा सकती है। अगर लेक्चरशिप की बात करें तो लेक्चरशिप में जो आपकी जनरली कट ऑफ रहेगी वो 93 से 96 तक देखी जा सकती है। ई डब्ल्यू एस की 82 से 84 तक और ओ बी सी की 80 से 82, एस सी की 63 से 65, एस टी की 52 से 55 और पी एच की 50 पे कट ऑफ देखी जा सकती है। ठीक है, तो ये मेरा एक आइडिया है, इतनी कट ऑफ रहनी चाहिए। इससे पहली वीडियो भी आप ज़रूर देख सकते हैं जिससे आपको एक एग्जैक्ट डेटा मिल जाए कि इस बार जो है कट ऑफ कम रहने वाली है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को प्लीज़ शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाली सभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। सो होप फॉर बेस्ट, आप सभी के साथ अच्छा हो, आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाए, ऐसी प्रार्थना हम ईश्वर से करते हैं। So thanks for watching, good luck.